ममता बनर्जी एक ऐसी महिला सीएम रही हैं जिन्होंने अपनी हर बात बहुत बेबाकी के साथ रखी है। अपनी कोई भी प्रतिक्रिया अगर उनको देनी होती है तो बहुत बेबाकी के साथ वो पूरे देश के सामने उसको रख देती हैं, अपनी शर्तों को बहुत अच्छे से दूसरे के सामने रखती हैं। और ऐसी ही एक बात तब देखने को मिली जब इंडी गठबंधन बन रहा था, तो उस वक्त उनका समर्थन उन्होंने कह दिया था कि मैं अपना समर्थन नहीं दूंगी, मैं अपनी सीटें कांग्रेस को नहीं दूंगी। लेकिन अब ममता बनर्जी ने कुछ ऐसा कहा है जो बेहद चौंकाने वाला भी है, क्योंकि अब चुनाव के बाद इंडी गठबंधन को बाहर से समर्थन देने का ऐलान ममता बनर्जी की ओर से कह दिया गया है, लेकिन इसके लिए उन्होंने एक बहुत बड़ी शर्त खुद कांग्रेस के सामने रखी है। ममता बनर्जी ने विपक्षी गठबंधन इंडिया ब्लॉक को बाहर से समर्थन देने की बात तो कही है। ममता बनर्जी ने कहा कि लोकसभा चुनाव के बाद अगर इंडिया गठबंधन सत्ता में आता है तो वो उसे बाहर से हर तरह का पूर्ण समर्थन देंगी, मगर इसके लिए उन्होंने एक बहुत बड़ी शर्त रख दी है। बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सीट बंटवारे पर कांग्रेस के साथ झगड़े के बाद इंडिया ब्लॉक से खुद को अलग कर लिया था। अब वो कुछ हद तक पिघलती हुई दिख रही हैं। मुख्यमंत्री ने आज ये भी कहा कि आम चुनाव के बाद विपक्षी गुट के सत्ता में आने पर वो उसे बाहर से समर्थन देंगी। ममता बनर्जी ने आगे ये भी कहा कि हम इंडिया गठबंधन को नेतृत्व प्रदान करेंगे और उन्हें बाहर से हर तरह से मदद भी करेंगे। हम ऐसी सरकार बनाएंगे ताकि बंगाल में हमारी मां बहनों को कभी परेशानी ना हो, जो लोग 100 दिन रोजगार योजना में काम करते हैं उन्हें दिक्कत ना हो और उनकी समस्याओं का समाधान माना जाए। मगर इसके लिए उन्होंने इंडिया ब्लॉक की अपनी परिभाषा साफ कर दी और अपनी जो शर्त थी वो इंडिया गठबंधन के सामने रख दी। उनके इंडिया ब्लॉक में कट्टर प्रतिद्वंदी और वरिष्ठ कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी के नेतृत्व वाली बंगाल कांग्रेस या सीपीएम शामिल नहीं है, ये उनकी शर्त है। ममता बनर्जी ने कहा कि आपको ये पता होना चाहिए कि इंडिया अलायंस में बंगाल कांग्रेस और सीपीआईएम को मत गिने, वो दोनों हमारे साथ नहीं है, वो दोनों भाजपा के साथ हैं। मैं दिल्ली के बारे में बात कर रही हूं, ये ममता बनर्जी ने कहा। और ममता बनर्जी का रुख फिलहाल तब सामने आया जब देश की 70% सीटों पर चुनाव संपन्न हो गया है। फिलहाल अभी 3 दौर का चुनाव बाकी है। बंगाल में हर चरण में लगातार वोटिंग चल रही है। फिलहाल 4 चरण में ये चुनाव अब तक संपन्न हो गया है। लेकिन अब ममता बनर्जी का जो पहले रुख था, जब इंडिया गठबंधन से हटने का उन्होंने ऐलान कर दिया था, वो पिघलता हुआ, वो बदलता हुआ अब जरूर नजर आ रहा है। यानी कुछ सोच समझकर ही ममता बनर्जी अपना ये बयान आगे दे रही हैं, क्योंकि 4 चरण का जो मतदान है वो संपन्न हो चुका है। आपको क्या लगता है ममता बनर्जी की इसके पीछे की जो मंशा है वो क्या रही होगी? आखिर अब वो पिघलती हुई क्यों नजर आ रही है इंडिया गठबंधन को लेकर? क्योंकि पहले तो उन्होंने समर्थन नहीं दिया, सीट बंटवारे से वो पीछे हट गई, लेकिन अब ये कह रही हैं कि अगर इंडिया गठबंधन सत्ता में आता है तो उनकी भी एक शर्त सामने होगी और बाहर से पूरा समर्थन टीएमसी का उनको मिलेगा। आपका क्या कहना है इस खबर पर? अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन के जरिए हम तक जरूर पहुंचाइए। और तमाम न्यूज अपडेट्स के लिए अगर आपने अब तक News18 India के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन जरूर दबाइए।